हाय एवरीवन, आप लोगों के लिए फिर से एक New recipe आ चुकी है। वीडियो एंड तक देखिएगा, रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। चलिए फिर रेसिपी को तैयार करते हैं। हमने ये रेसिपी spring onion यानी कि हरे प्याज के पत्तों से तैयार किया है। इन पत्तों को किस तरीके से धुलना है, किस तरीके से काटना है, आप फंगोरे वाले वीडियो में देख सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। थोड़ी सी फ्रेश ऑनियन जो Green onion के साथ वाला पार्ट है उसी को इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा सामने का हिस्सा और थोड़ा सा पीछे का हिस्सा, इसी से हमने ये रेसिपी को तैयार किया है। कुछ बची हुई हैं, इनको बाद में इस्तेमाल करेंगे। इन प्याज के पत्तों को बाइंडिंग देने के लिए बेसन का इस्तेमाल करेंगे। तो हमने वन एंड हाफ यानी कि डेढ़ कप के जितना बेसन ऐड किया है, इसे मिक्स कर देंगे। पानी का इस्तेमाल अभी ना करें, ओके। आप कुछ मसाले भी ऐड कर देते हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं green chilli, ginger garlic paste यहाँ पर ऐड किया है। Coriander powder and turmeric powder भी यहाँ ऐड हो चुका है। अब ग्रीन चिली का इस्तेमाल कर चुके हैं तो ज़्यादा स्पाइसी ना हो तो रेड चिली पाउडर जो तीखा होता है थोड़ा सा कम इस्तेमाल करेंगे। One tablespoon cumin seeds and अपने टेस्ट के अनुसार नमक ऐड कर देंगे और टू टी स्पून ऑयल ऐड करेंगे। इससे ना खस्ता फंगोरे बन करके तैयार होंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए तो ये स्पून से ना मिक्स नहीं हो पाएगा। हाथों से मिक्स कर दें। हींग पसंद करते हैं तो थोड़ा सा ऐड कर दीजिए, बढ़िया टेस्ट आएगा। थोड़ा सा खाना सोडा ऐड कर सकते हैं, इसे सॉफ्टनेस आएगी। ना डालना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अब थोड़ा सा पानी ऐड कीजिए। बेसन चिपकता है तो पानी की ज़रूरत बहुत कम होती है, ज़्यादा ऐड ना करें वरना गीला हो जाएगा और आपके फंगोरे नहीं बन पाएंगे। डो किस तरीके से बनाना है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसी प्रकार का डो बनाकर तैयार करना है। अब थोड़ा सा आप डो को काटिए और गोल गोल बनाकर तैयार कीजिए। तो आपको कोफ्ते जैसा बनाना है तो गोल बनाइए या फंगोरे जैसा बनाना है तो थोड़ा सा लंबा साइज़ आप कर सकते हैं, बिल्कुल इसी प्रकार से। तो इस प्रकार हम ये सारे फंगोरे बना करके तैयार कर लेंगे। इन कोफ्तों को या फंगोरों को बाफ में पकाकर तैयार करना है तो इडली पॉट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं और प्लेट्स में ना सभी ओर से ऑयल लगा लीजिए या फिर इस तरीके की छलनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। छलनी को भी ऑयल से ग्रीस कर सकते हैं ताकि फंगोरे चिपकेंगे नहीं। अब फंगोरे इसमें सेट कर दीजिए। ये सारी प्रोसेस करें ना तब आप पानी उबलने रख दीजिए। जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं हमने पानी पहले ही उबलने रख दिया था। अब जो छलनी वाले पंगोरे हैं इसमें रख देंगे और कवर कर देंगे। लगभग 10 से 15 मिनट गैस की फ्लेम को हाई कर दीजिए, इन्हें पकने दीजिए। आप देख सकते हैं ये तैयार हो चुके हैं। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देती हैं, इन्हें ठंडा होने कुछ देर रख देते हैं। गैस पर कढ़ाई या पैन रखिए, थोड़ा सा ऑयल डालिए, इन फगोरों को सेक करके तैयार कीजिए। ये टुकड़े कर लीजिए और इन्हें कम ऑयल में फ्राई कर लीजिए। अब फिर से एक पैन को गैस पर रखिए और थोड़ा सा ऑयल डालिए। ऑयल अच्छे से गर्म कर लें। इसके बाद one teaspoon cumin seeds and half teaspoon fennel seeds add कीजिए। थोड़ा सा क्रिकल होने दीजिए।
थोड़ी सी हींग ऐड कर देंगे। अब जो ऑनियन हमने साइड में बचा करके रखी हुई थी ना, उन्हें चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं, ग्राइंड करके भी ऐड कर सकते हैं, पर हमने बारीक बारीक टुकड़ों में काट करके इन्हें ऐड किया है। indian's kitchen queen में स्पाइसी फंगोरी की रेसिपी आई बटन को टच कीजिए और देख सकते हैं, यह लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हरी मिर्च को टुकड़ों में काट कर ऐड कर सकते हैं, पर मैंने हरी मिर्च, जिंजर और गार्लिक का पेस्ट बनाकर तैयार किया है। आधी छोटी चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर, टर्मरिक पाउडर ऐड करेंगे, कोरिएंडर पाउडर ऐड करेंगे। इन मसालों को गैस की फ्लेम लो करके भून कर तैयार कर लीजिए। मसाले जब भूनते हैं तो बढ़िया सी खुशबू आने लगती है। बाकी चीज़ें ऐड कर देंगे। तो हमने दो से तीन टमाटर ग्राइंड करके पेस्ट बनाकर तैयार किया है। इसे ऐड करके बढ़िया सा मिक्स कर देंगे। गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे। इस ग्रेवी को ढक दीजिए, टमाटर को पकने का वेट कीजिए। कुछ देर बाद आप देखेंगे ग्रेवी थिक हो चुकी है, बढ़िया सी पक चुकी है। कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा थिक है। हमें फंगोरे या कोफ्ते ऐड करना है तो पानी डाल करके कंसिस्टेंसी को थोड़ी सी पतली या लिक्विड करेंगे। हमने थोड़ा सा टमाटर वाला पानी, जो जार में टमाटर चिपका हुआ था ना ग्राइंड वाला, थोड़ा सा पानी डालकर उसे ऐड कर दिया है। एक कप पानी एक्स्ट्रा ऐड कर दिया है। वन टेबल स्पून गरम मसाला ऐड कर देंगे। अपने टेस्ट के अनुसार नमक ऐड कर दीजिए। सभी को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। गैस की फ्लेम को हाई करके कुछ देर पकने दीजिए। अब जो हमने फंगोरे तैयार करके सेक कर रखे थे उन्हें ऐड कर दीजिए। गैस के हाई फ्लेम करके फंगोरे और ग्रेवी को साथ में पकने दीजिए ताकि फंगोरे के अंदर भी ग्रेवी अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए और टेस्ट बढ़िया सा आ जाए। अब थोड़ी देर पकने के बाद कोरिएंडर लीव्स भी ऐड कर देंगे, अच्छा सा मिक्स कर देंगे। हरी प्याज की फंगोरे वाली सब्जी ना एक शादी वाली पार्टी में मैंने खाई थी, जहाँ पर पनीर की सब्जी भी थी, तो मुझे ये सब्जी बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। जब हरे प्याज के पत्ते मार्केट में दिखे ना तो मुझे याद आ गया कि ये रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करना है। जब ये सब्जी खाएंगे तो पनीर की सब्जी को भी भूल जाएंगे, बिल्कुल मेरी तरह। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिए, indian's kitchen queen को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye. Enjoy this recipe.